इस वीडियो में आपको ये दिखाने वाला हूँ कि कई बार अगर आप सिर्फ फाइव ई एम सेटअप को यूज़ करके आप ट्रेड करना चाहेंगे तो कई दिन ऐसे भी आएंगे जिस दिन आपको मूव नहीं मिलेगा। वो इसलिए कि मार्केट मूव तो कर रहा है ऊपर या नीचे की डायरेक्शन में, लेकिन उसकी स्पीड बहुत धीरे-धीरे है। ठीक है, तो डायरेक्शन तो है लेकिन स्पीड धीरे होने की वजह से वो फाइव ई एम सेटअप के अकॉर्डिंग आपको एंट्रीज नहीं देगा। तो खाली अगर आप फाइव ई एम ए को यूज़ कर रहे हैं तो कई दिन आपका वो मूव मिस हो सकता है। और ऐसा क्या चीज़ है जिसको फॉलो करके आप उस मूव को पकड़ सकते हैं, इस वीडियो में कंप्लीट आपको डिटेल में बताने वाला हूं। तो सबसे पहले देखते हैं मार्केट आज ओपन कहां पे होता है। यहाँ पे फाइव ई एम ए लगा लेते हैं और अगर आप देखोगे तो ये वाली जो कैंडल है, ये वाला, ठीक है, नौ पंद्रह वाला, यहाँ पे मार्केट ओपन होता है एक बेरिश कैंडल। और उसके बाद अगर आप देखोगे तो बाजार जो है नीचे की तरफ चलता है और नीचे की तरफ है, फाइव ई एम ए से नीचे है, कोई भी एंट्रीज यहाँ पे हमें नहीं मिलती है। हमें एक ऐसे कैंडल की तलाश होती है जो फाइव ई एम ए से ऊपर हो और उसका लो जो है फाइव ई एम ए को टच ना करता हो। फिलहाल यहाँ पे अगर हम देखेंगे नौ पंद्रह से ले करके हमारा दस चालीस तक कोई भी एंट्री नहीं है। दस चालीस के बाद मार्केट ऊपर चलना चालू करता है स्लोली एंड स्टेडली। यहाँ पे अगर आप देखेंगे क्योंकि धीरे धीरे बाजार ऊपर जा रहा है इसीलिए फाइव ई एम ए सेटअप पे वो नहीं आ पा रहा है। फाइव ई एम ए सेटअप पे कोई भी मार्केट या कोई भी स्टॉक तभी आता है जब वो क्विक मूव दो। अब यहाँ पे बिल्कुल स्लो स्लो देख रहे हैं, कैंडल का साइज बिल्कुल छोटा छोटा धीरे धीरे ऊपर की तरफ जा रहा है। कोई भी पांच ऐसे लगातार कैंडल्स नहीं हैं जो एक ही डायरेक्शन के अंदर जा रहे हों और इसीलिए वो फाइव ई एम ए पे एंट्री हमें नहीं दे रहा है। अगर आप देखोगे चलते चले गए, क्लियरली विजिबल एंट्री आपको कहीं नहीं मिलती। एक कैंडल आपको यहाँ पे दिखता है जो कि एक बीस वाली कैंडल है और यहाँ पे अगर आप एंट्री बना भी लेते इसके लो ब्रेक होने पे तो आपका यहाँ पे एसएल चला जाता। ठीक है, अब इसको अगर हम इग्नोर कर देते हैं और एंट्री कहाँ मिलती है, यहाँ पे देखेंगे क्लियरली विजिबल एंट्री कहीं पे भी नहीं है। और देखो ऊपर तो कुल मिलाकर एक एंट्री आपकी मिलती है दो पैंतालीस पे। इस एंट्री को अगर आप लेते यहाँ पे तो फिर से आपका एसएल चला जाएगा यहाँ पे और वन इस टू वन का टारगेट भी आपको यहाँ पे नहीं मिला। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मार्केट में मूव नहीं आया। अब आपको मैं इसको दिखाता हूँ, यहाँ से देखो मार्केट नीचे गया, उसके बाद ये ऊपर गया, इतना ऊपर चला गया, लेकिन फाइव ई एम ए सेटअप के अकॉर्डिंग आपको एंट्री कहीं भी नहीं मिली। अब इसे आप अप ट्रेंड बोल दो या डाउन ट्रेंड बोल दो, दोनों ही ट्रेंड हमें देखने को मिले, क्योंकि शुरुआत जब हुई तो डाउन ट्रेंड था, उसके बाद हमारा तकरीबन साढ़े ग्यारह के बाद से अप ट्रेंड चालू हुआ धीरे धीरे धीरे, और उसके बाद फिर से लगातार एक अच्छा खासा मूव ऊपर की तरफ आया। अब बात करते हैं कि इसको फाइव ई एम ए से नहीं तो और किस तरीके से पकड़ा जा सकता था, क्या कोई मल्टीपल कॉन्फर्मेशन सेटअप है जहां से पकड़ा जा सकता था। बहुत सारे सेटअप्स हैं, हो सकता है कि आपके पास भी कोई अपना सेटअप हो, लेकिन मैं आपको एक सिंपल सा लॉजिक दिखाता हूँ। मान लेते हैं प्राइस एक्शन के बेस पे इसको पकड़ना चाहते हैं, मैं अलग-अलग सेटअप पे आपको दिखाऊंगा। अ, यहाँ पे हम तीस मिनट पे चले जाते हैं और तीस मिनट पे जाने के बाद आपको पता है मार्केट कहाँ खुला है, इस कैंडल पे, ये वाली नौ पंद्रह वाली कैंडल है, बड़ी सी बेरिश कैंडल। आपको क्या करना है, पिछला सपोर्ट ढूंढना है। पिछला सपोर्ट कहाँ पे था, ये वाला सपोर्ट है पिछला, देख रहे हो, यहीं से बाजार ऊपर की तरफ गया था हैमर बना के। तो बयालीस हज़ार आठ सौ के आसपास जो है ये सपोर्ट है। आपको पता है मार्केट यहाँ से रिएक्ट करेगा और यहाँ से देखो बाजार जब नीचे आया तो पिछला जो सपोर्ट था उसी के पास से उसने रिएक्ट किया। तो आप छोटे टाइम फ्रेम पे जाके, ये तीस मिनट का टाइम फ्रेम है, छोटे टाइम फ्रेम पे जाके आप कोई भी बेरिश सिग्नल देखते हुए यहाँ पे एंट्री कर सकते थे। कैसे परफेक्ट एंट्री करनी होती है, क्या चीज़ देखना होता है, ये तमाम चीज़ें जो है मैं अपने कोर्स में सिखाता हूँ। अगर आपको उसका पार्ट बनना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं। WhatsApp नंबर भी है, कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो आप ले सकते हैं। कंप्लीट आपको सिखाऊंगा कि एंट्री कैसे प्लान किया जाता है, कहाँ पे आपको एग्जिट प्लान करना होता है। फिलहाल मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि 30 मिनट पे आपने देखा पुराना सपोर्ट कौन सा है, उसके पास मार्केट रिएक्ट करेगा। फिर 5 मिनट पे आप गए और वहाँ से कोई भी बुलिश सिग्नल देखते हुए, बेरिश नहीं बुलिश सिग्नल देखते हुए आप वहाँ पे एंट्री लेते और उसके बाद आपको ये पूरा जो ये मूव है, ये जो स्लो स्लो ऊपर गया है, ये आपको पकड़ में आ जाता, जो कि फाइव ई में सेटअप के अकॉर्डिंग आपको नहीं पकड़ में आया, ना ही डाउन साइड में और ना ही अगर आप इसको 15 मिनट पे जाके देखते हैं, देखते हैं कि क्या 15 मिनट पे कोई एंट्री मिली हमें यहाँ पे, तो फाइव ई एम ए को ऑन करते हैं तो फाइव यहाँ देखो 15 मिनट पे भी आपको कोई क्लियर सिग्नल नहीं मिला कि ऊपर की तरफ मार्केट चलने वाला है। आप बोलोगे सर एक तो मिला है, यहाँ देखो इस वाले कैंडल पे, ये वाला जो ग्रीन कैंडल है 10-15 वाला, ये फाइव ई एम ए को टच नहीं कर रहा है। लेकिन आप स्पेस देख रहे हैं, स्पेस यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं है। अगर स्पेस हो तो मैं एक ये सोचूं कि हाँ रिवर्सल स्ट्रांग होगा। तो मैं हमेशा कहता हूँ कि फाइव ई एम ए सेटअप के अंदर जब स्पेस हो ई एम ए और कैंडल के बीच में, तो एंट्री आपकी और भी अच्छी मानी जाती है। चलिए फिर से 5 मिनट पे आते हैं। तो आप इस तरीके से इसको पकड़ सकते थे प्राइस एक्शन के बेस पे। दूसरा सेटअप मान लेते हैं आपके पास, आप बॉलिंजर बैंड यूज़ करते हो, आप उसको यूज़ कर लो, तो वहाँ से भी देखोगे लोअर बैंड को टच कर गया ये, यहाँ पे देखो 10-10 वाली कैंडल है और यहाँ से रिवर्सल जो है ये प्लान हुआ और ऊपर तक चला गया। तो बॉलिंजर बैंड पे अगर आप होते तो भी आप इस चीज़ को कैप्चर कर सकते थे। हो सकता है आपने कोई और सेटअप अपना बना रखा हो और उसके बेसिस पे भी ये मूव आपको कैप्चर हो रहा हो। तो कहने का पूरा फंडा ये है कि खाली खाली फाइव ई एम ए पे आप एंट्री ना लें, उसी पे सिर्फ डिपेंडेंट आप ना रहें और चीज़ों को भी कंबाइंड करें और कंबाइंड करके मल्टीपल कॉन्फर्मेशन के साथ आप ट्रेड में एंटर कीजिए, आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी। और सिर्फ फाइव ई एम ए पे रहेंगे तो ट्रेड मिस होने के चांसेस आपके ज़्यादा रहते हैं। कैसे मल्टीपल कॉन्फर्मेशन के साथ एंट्री करते हैं मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, कोर्स का पार्ट है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे जाके क्लिक कीजिए, WhatsApp नंबर भी है, कॉन्टैक्ट कीजिए और जल्द से जल्द इसका पार्ट कीजिए और उसके बाद आप कहीं से भी ट्रेड जो है कन्फर्मेशन के साथ पकड़ सकते हैं। एक और इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करना था, जो कि मैंने बैक टेस्टिंग किया हुआ है पूरे अप्रैल मंथ का। यहाँ पे आप देखोगे ये डेटा स्टोर हो रहा है, मैं पिछले वीडियो में आपको दिखा चुका हूँ। इसमें मैंने एक चीज़ ढूंढने की कोशिश की, पैटर्न। वो पैटर्न क्या है, मैंने आपको सबसे पहले तो ये बताया कि हम लॉस में हैं। सैंतीस ट्रेड हमें मिले पिछले डेट तक और उस सैंतीस ट्रेड में से छः ही टारगेट हिट हुए वन इस टू थ्री का, बाकी थर्टी वन में हमारा क्या हुआ है, स्टॉप लॉस हिट हुआ है। फिर मैंने ये देखने की कोशिश की कि अगर हम आर आर रेशो को घटा देते तो हमारा क्या रिजल्ट रहता। तो यहाँ पे देखो आप one is to zero R R ratio nineteen trades, यानी कि इसमें क्लियर आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया है।
ठीक है, 19 ट्रेड्स में। अगर आप वन इज टू वन रखते तो आपको छः trade one is to one वाले मिले हैं, तो वन इज टू वन में ऑब्वियस सी बात है one is to two, one is to three automatically capture हो जाएगा। तो टोटल अगर आप वन इज टू वन के टारगेट पे निकलते तो अट्ठारह ट्रेड आपके प्रॉफिटेबल होते, अट्ठारह। तो अगर आपके अट्ठारह प्रॉफिटेबल होते, उन्नीस आपके स्टॉप लॉस हिट हुए हैं, तो इसका मतलब नो लॉस नो प्रॉफिट में होते आप राउंड फिगर में, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चलता अगर आप ब्रोकरेज को हटा दो तो। ठीक है भाई, अट्ठारह में आपको वन इज टू वन का टारगेट मिल गया और उन्नीस में आपका टारगेट नहीं मिला, स्टॉप लॉस हिट हुआ, तो आप ऑलमोस्ट जो है एक आपका लॉस ही हुआ है एक्स्ट्रा, तो ऑलमोस्ट आप ब्रेक इवन पॉइंट पे हैं ब्रोकरेज को अगर आप हटा दो तो। अब बात करते हैं वन इज टू टू अगर हम रखते तो क्या होता, तो वन इज टू टू में वन इज टू वन वाला तो कैप्चर होता नहीं, तो वन इज टू टू और one is to, sorry one is to three वाला आपका कैप्चर नहीं होता, one is to one automatically capture हो जाता। तो टोटल आपको कितने ट्रेड्स मिलते, बारह। अगर आप वन इज टू टू का टारगेट रखते तो बारह ट्रेड में आपको प्रॉफिट होता, यानी कि चौबीस का आपको प्रॉफिट होता। और लॉस कितने में हो रहा है आपको, यहाँ पे अगर हम देखें तो let me capture, okay yes, बारह में से बारह ट्रेड में तो आपको प्रॉफिट होता, और उधर अगर हम देख लें कि सैंतीस में से अगर हम बारह को घटाते हैं तो कितना हमारा निकल के आता है। अगर हम थर्टी सेवन में से बारह ट्रेड में अगर आपका प्रॉफिट होता है तो यहाँ माइनस कर देते हैं, थर्टी सेवन माइनस ये तो हमारा आता है पच्चीस, तो पच्चीस में लॉस और उसके बाद बारह ट्रेड में आपको प्रॉफिट, तो ओवरऑल फिर आप वही ब्रेक इवन पॉइंट पे होते यहाँ पे भी। और वन इज टू थ्री का रखते तो आपको बहुत ही लफड़ा हो जाता, क्योंकि यहाँ पे आपको सिर्फ छः ट्रेड में टारगेट मिला है, यानी कि अट्ठारह पॉइंट्स आपको मिलते अगर मैं एक रुपये के रेफरेंस से चलूँ तो छः तीन अठारह, अठारह मिलता, और लॉस कितने में हो जाता आपका इकतीस में, तो आप बहुत बड़े लॉस में यहाँ पे होते, और उसी की वजह से हम यहाँ पे देखोगे तो लॉस में है। ये देख रहे हो आप दस हज़ार का जो लॉस शो कर रहा है इसी वजह से। तो कुल मिलाकर ये है आपकी एक्यूरेसी और आपका जो टारगेट है, ठीक है, आर आर रेशियो है, उसमें बिल्कुल रिलेशनशिप होता है। यानी कि अगर आप एक्यूरेसी को बढ़ाओगे तो आपको टारगेट कम करना पड़ेगा, टारगेट बढ़ाओगे तो एक्यूरेसी कम हो जाएगी। बीच का रास्ता निकालते हैं, आपको मिनिमम वन इज टू टू का टारगेट लेके आपको चलना ही है। अगर ये लेके चलते तो ब्रेक इवन पॉइंट पे होते, क्योंकि हमने वन इज टू थ्री का टारगेट लेके चले इसीलिए हम लॉस में हैं। वन इज टू टू रखते तो ब्रेक इवन पॉइंट पे होता, हमें सिर्फ ब्रोकरेज देना पड़ता, जो कि तकरीबन तकरीबन अगर हम ब्रोकरेज भी कैलकुलेट करें तो यहाँ पे हम देखें तो सैंतीस ट्रेड का अगर हम मल्टीप्लाई कर देते हैं सत्तर से, ठीक है, तो तकरीबन हमारा पच्चीस सौ छब्बीस सौ रुपये का आपका ब्रोकरेज बन जाता है। तो ये आपका एक लॉस होता है आपके अकाउंट पे। और गलती से भी अगर एक दो ट्रेड आपका और प्रॉफिटेबल हो जाता वन इज टू टू के टारगेट से, तो ये होता कि आपका ब्रोकरेज भी निकल के आ जाता। तो मिनिमम बीच का रास्ता अगर हम देखें तो वन इज टू टू के टारगेट के साथ अगर आप ब्लाइंडली सिर्फ एक strategy one five year setup पे काम करते हैं तो भी आप ब्रेक इवन पॉइंट पे रह सकते हैं। मार्च में आप बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल थे तो अप्रैल में आपको लॉस देखने को मिला, लेकिन वन इज टू टू का आर आर रेशियो आपको बचा सकता था। ठीक है, तो ये मैंने आपको बता दिया। बाकी सारी डिटेल मैं आपको ये भी बता दी कि भाई किस तरीके से आप मल्टीपल कॉन्फर्मेशन के साथ एंट्री ले सकते हैं, और सीखने के लिए डिटेल आपके डिस्क्रिप्शन में है। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसी तरीके से सीखते रहें, क्योंकि सिर्फ लर्निंग ही आपको एक अच्छा प्रॉफिटेबल कंसिस्टेंट ट्रेडर बना सकता है।